हेलो दोस्तों, आपका फिर स्वागत है मेरे चैनल Unlocking Gyan में। आज के वीडियो में मैं अपने नए वाले mi hypersonic, जो कि 20,000 mAh का पावर बैंक है, जो कि लैपटॉप चार्ज करने के लिए यूज़ होता है, मैं इससे फर्स्ट टाइम जो मैंने बॉक्स से निकाला है, पहले मैं इससे एक बार अपने लैपटॉप को चार्ज करने का ट्राई करते हैं और देखते हैं जब डिफ़ॉल्ट ये शिप होके आता है इसका बैटरी लेवल वगैरह कितना होता है, क्या ये चार्ज करता है या नहीं करता है। तो उसके लिए जैसे कि मैंने आपको आप, आपने अगर मेरा प्रीवियस वीडियो देखा हो इसका अनबॉक्सिंग का, उसमें मैंने इसके डिटेल्स काफ़ी बताए थे। इसमें अगेन मैं आपको एक बार बता देता हूँ, इनपुट की चार्जिंग के लिए भी जो टाइप सी का ये मिडल में पोर्ट दे रखा है वो चार्जिंग के लिए भी यूज़ होता है। और अगर आप इसको रिवर्स अगर किसी के लिए आप अपने डिवाइस में कनेक्ट होने के लिए लगा दें तो ये डिस्चार्ज होके उस डिवाइस को चार्ज भी करना शुरू कर देता है। तो आपके लिए कोई कोई भी ऐसे स्पेशल आपको बटन वगैरह प्रेस करने की जरूरत नहीं होती है, ये ऑटोमेटिकली इंटेलिजेंट इतना है कि ये खुद डिटेक्ट कर लेता है। तो मैंने इसको जैसे अभी बॉक्स से निकाला था और इसके साथ जैसे ये टाइप सी की दोनों साइड इसकी टाइप सी की केबल है, मैं अपने लैपटॉप को एक बार आपको चार्ज करके इसको करने की कोशिश करते हैं कि क्या ये कितनी बैटरी के साथ चार्ज होके आता है या नहीं आता है। तो मैं आपके सामने जो है अपने लैपटॉप में इसको चार्ज करता हूँ। तो देखिए मैंने इसको वायर को कनेक्ट कर दिया इसमें। अभी अगर आप मेरे लैपटॉप के यहाँ पे परसेंटेज वगैरह देख पाएँ तो थोड़ा मैं यहाँ पे पास से आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, तो आप यहाँ पे पढ़ पाएँ तो 17% लिखा आ रहा है। तो जल्दी से मैं इस नए वाले पावर बैंक से जो है, जो एक बार भी अभी मैंने चार्ज नहीं किया है, इस पावर बैंक से एक बार लगा के देख लेते हैं। तो मैंने अपने इस सेम लैपटॉप का जो कि टाइप सी थंडरबोल्ट सपोर्ट करता है, मैंने ऑलरेडी दो वीडियो बनाए हुए हैं। पहले वाले वीडियो में मैंने इसी सेम लैपटॉप को जो है, जो मोबाइल के नॉर्मल चार्जर आते हैं 10 वॉट से लेके 18 वॉट से लेके, उन सब के साथ चार्ज करके दिखाया था कि मेरा लैपटॉप चार्ज होता है या नहीं है। उसका वीडियो मैं आपको भी लिंक ऊपर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे देख सकते हैं, आपको पता लग जाएगा कि किस तरीके की मैंने टेस्टिंग पहले की है। दूसरी एक और जो टेस्टिंग मैं ऑलरेडी अपने लैपटॉप में इसी में कर चुका हूँ, उसमें मैंने अपने सिस्का के 10,000 mAh के पावर बैंक से इसे चार्ज करके दिखाया था कि ये कितना परसेंटेज चार्ज होता है। और नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें मैं इसको फुल चार्ज करके अपने पावर बैंक को, मैं इस लैपटॉप को चार्ज करके पूरी तरह जीरो करके जब जो है इसको चार्ज करके दिखाऊंगा और देखेंगे कि मेरा ये कितना चार्ज कर पाता है। मगर वो आने वाला वीडियो है, फिलहाल तो हम इसे टेम्परेरी इसमें लगा के देख लेते हैं कि ये कैसा वर्क कर रहा है। तो अभी मैं इसे जल्दी से प्लग कर लेता हूँ और देखते हैं कितना बैटरी लेवल इस लैपटॉप का चार्जिंग लेवल इसमें इंडिकेटर वगैरह दिखाता है। तो मैंने प्लग कर दिया है, अब जल्दी से देखते हैं यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं चार्जिंग के लिए यहाँ पे लाइट ब्लिंक हो रही है और अगर आप वहाँ पे दोबारा देखें तो यहाँ पे चार्जिंग जो है वो स्टार्ट हो गई है। तो आप इस टाइम पे देख सकते हैं यहाँ पे बैटरी चार्जिंग वाला स्टार्ट हो गया है और 16% है, मगर ये लैपटॉप चार्ज इसे कर नहीं पाएगा। अगर आप देखें अभी यहाँ पे लाइट तो ब्लिंक हो रही है, मगर इस पावर बैंक में सिर्फ एक ही लाइट का यहाँ पे पॉइंट दिखा रहा है। तो एक लाइट का जो पॉइंट अगर दिखाएं और वो भी अब बंद हो गया।
तो अब मेरा लैपटॉप जो है बिल्कुल भी वहाँ पे चार्ज नहीं कर रहा है, यहाँ से वो चार्जिंग का सिंबल व्यू चला गया। इसका मतलब है जब डिफ़ॉल्ट ये पहली बार जो है हमें डिलीवर हुआ है पावर बैंक, तो इस पावर बैंक को चार्ज, फुल चार्ज करने की नीड है, ये चार्ज नहीं है, ये पूरी तरह से डिस्चार्ज हो रखा है। तो अभी ये बिल्कुल भी इसलिए काम करने वाला नहीं है और ये मेरी असल में टेस्टिंग के लिए आइडियल है। मेरे को ऐसा ही पावर बैंक चाहिए था जो कि पूरा खाली हो, मैं उसे पूरा पहले चार्ज करूं और अपने लैपटॉप को भी डिस्चार्ज होने दूं और फिर देख पाएँ कि ये कितना एफिशिएंटली से चार्ज करता है। तो मैं जल्दी से इसका जो है बैटरी लेवल चेक वाला बटन जो है वो एक बार प्रेस करके देखते हैं इसकी अभी इस टाइम पे कितनी बैटरी लेवल दिखा रहा है। तो मैं इसे एक बार यहाँ पे टैप कर देता हूँ। तो वन टैप करने के बाद यहाँ पे दिखाना स्टार्ट कर रहा है कि इसकी सिर्फ एक ही लाइट यहाँ पे एलईडी लाइट जो है ब्लिंक हो रही है, जिसका मतलब है ये जो है ज़ीरो से पच्चीस परसेंट के बीच में है, मतलब ये ऑलमोस्ट डेड के क्लोज है अभी। तो वो ज़ीरो परसेंट के क्लोज ही है क्योंकि हमारा लैपटॉप इसे चार्ज नहीं हो पाया था। तो मेरे को इसको पहले फुल चार्ज करना पड़ेगा और उसकी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पे अगर मैं आपको इसकी मैनुअल दिखाऊं तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर रखा था कि इसको लगभग कितना टाइम लगने वाला है। तो इस केस में यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे चार्जिंग टाइम वगैरह इस मैनुअल में पूरा पता रखा है कि अगर आप इसे दस वॉट के चार्जर से, जो कि नॉर्मली पुराने चार्जर होते हैं, तो इससे ग्यारह घंटे चार्ज होने में लगेंगे। अगर मैं इसे अट्ठारह वॉट के चार्जर से करूं तो साढ़े छः घंटे लगेंगे और अगर पैंतालीस वॉट के चार्जर से करूं तो साढ़े चार घंटे में लगभग चार्ज हो जाएगा। तो मैं जो है इसको अपने मी के चार्जर से, जो मैं आपको जल्दी से अब दिखा देता हूँ, मेरे पास मेरे एक मोबाइल फ़ोन का ऑलरेडी ये मी का चार्जर है, तो मैं इस अपने इस फास्ट चार्जर से अपने इस पावर बैंक को कनेक्ट कर दूंगा और इसका चार्जिंग वाला एक बार देख लेते हैं। तो जल्दी से इंसर्ट कर लेते हैं अपने एक्सटेंशन बोर्ड में इसे, इसे मैं ऑन कर दूंगा और इसके बाद इसे चार्जिंग में लगा देते हैं और देखते हैं किस तरीके का इंडिकेटर यहाँ पे दिखा रहा है। तो अगर आप पावर प्लग करते ही देख सकते हैं चार्जिंग स्टार्ट हो गई है और सिर्फ फर्स्ट जो है वही एलईडी ब्लिंक कर रही है। इसे पूरा रेस करने में लगभग मेरे को साढ़े छः सात घंटे लगने चाहिए आइडियली जो मैनुअल में लिखा है, मगर देखते हैं, मैं इसको ओवरनाइट छोड़ दूंगा और कल सुबह देखेंगे कि ये कितना चार्ज हो जाता है। उसके बाद ही हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में थर्ड टेस्टिंग इसे कर पाएंगे। तो होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपके पास भी ये प्रोडक्ट जो है वो डिलीवर हो गया है और आपको अगर आप अपने लैपटॉप्स के साथ कनेक्ट कर रहे हैं और चार्ज नहीं हो रहा है तो मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है आपको भी मेरी तरह जो डिवाइस है वो डिस्चार्ज होके ही मिला हो, आपको उसे पहले फुल चार्ज करना पड़ेगा। तो आप एकदम से जो भी अगर आप रिटर्न या कुछ ऐसा मन एकदम बना लें तो आप ऐसा ना सोचें, आपको पहले एक बार उसकी बैटरी लेवल कितना है उसको ज़रूर चेक कर लें। तो मेरे केस में अगर आपने देखा, मैंने आपको प्रूफ करके दिखाया कि जो डिफ़ॉल्ट आ रहा है वो अभी फुल चार्ज नहीं होता है, तो आपको करना पड़ेगा। तो होप आपको ये वीडियो समझ आ गया होगा, पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।